नई बीमारी लाइक, शेयर, इस्टाग्राम, फेस्बुक, यूटूब, सोसल मीडिया, मेरा चेहरा, मेरी पोजिशन ये एक नई बीमारी है जो समाज के अंदर बहुत तेजी से फैल रही है बहुत सारे बच्चों की जान जा चुकी है और बहुत सारे बच्चों की जान इसमें जाने को त्यार है बहुत सारे बच्चे और बड़े बुड़े इसमें मनोवग्यानिक रूप से, मेंटल रूप से फर्च चुके हैं, बीमार हो चुके हैं, डिप्रेसन में जा चुके हैं, चिड़ चिड़े हो चुके हैं और बहुत सारे बच्चे युवा जवान अभी जाने वाले हैं घर घर में कौने कौने में हर जगह ये डिसीज ये बीमारी बहुत तेरी से फैलती जा रहे है अगर आप विपस्ना करते हैं, अगर आप बुद्ध के समय की मनुवग्यानिक जानते हैं लिखा गया वो सारा मनोवज्ञान के उपर है और artificial intelligent जो artificially intelligent है जो करतिम जानकारी है वो सारी की सारी उसी अभिधम पीटग या उसी बुद्द के सद्धान के ओपर रहता रहे है यह लाइक शेयर और सेलफी इसका जो रोग है या जो इसकी बीमारी है या इसकी disease है ये कैसे आती है और कैसे बनती है ये बहुत simple सा उन्होंने बहुत पहले ही बताया हुआ है बुद्ध बताते हैं कि मनुस्य को बीमारियां कैसे लगती है एक मार शब्द उन्होंने दिया देवपुत मार मार इसलिए बहुत ज़्यादा important है मैंने एक वीडियो मार का बनाया है उसे अवश्य देखें क्योंकि 10 तरह से मनुस्य को मारा जाता है उन 10 तरह में से एक तरह पसिद्धी भी है पसिद्धी का मतलब है आदमी मनुस्य पसिद्धी के लिए पसिद्ध होने के लिए जो आशन करता है उसमें वो मारा जाता है मार उसको अपने कबजे में ले लेती है जब पसिद्धी का रोग किसी को लग जाता है डिसीज लग जाती है फिर वो मिर्तु के आसपास आना सुरू हो जाता है मिर्टू उसको अपने कमचे में ले लेती है मार का जो आखरी घर है वो मिर्टू है मार आपको मारती है, बीमार करती है आप साथ में लेके आती है लास्ट में मिर्टू तक छोड़ देती है और उसका काम खतम हो जाता है तो प्रसद्धी ऐसी है क्योंकि प्रसद्धी जो होती है शोहरत का कोई साहिल नहीं होता ऐची एक बात बताई गई है शोहरत का साहिल नहीं होता मतला जो प्रसद्धी है जो फेमस है जो फेम है वो समंदर में बीच में गए हुए व्यक्ति की तरह है इसका कोई भी बैंक, किनारा या साहिल टट नहीं होता यानि के वो कभी भी टट पे नहीं पहुँचेगा आदमी एक बार अगर प्रशद्धी के समुदर में उतर जाए तो चारो तरफ फिर समुदरी समुदर पानी ही पानी होता है वो उसी में मारा जाता है सुरू में उसको अच्छा लगता है बाद में जब से कोई किनारा नहीं मिलेगा कोई तट नहीं मिलेगा कोई बैंक नहीं मिलेगा कोई जगे नहीं मिलेगी तो वो पानी के अंदर ही मर जाएगा उस प्रशद्धी के अंदर ही मर जाएगा एक समस्य आये थी हमारे साथ में जो 97-98 में आये थी हमें एक ख़बर चलवानी थी उस समय आज तक को आदा घंटा दिया गया था सरकारी टेली तो आज तक प्रोगाम आता था आज तक बड़ा फेमस था लोग उसका इंतियार करते थे सरकारी नियूस थोड़ा बोँज लगती थी हैं उनके मुकावल हाला की सरकारी नियूस ज़ादा अच्छी होगते थे तो आज तक चटक मठक के साथ में एक न्यूज को पेश करता था लोग उसको देखते थे हम न्यूज लेके गए आज तक के बास के हमारी ये न्यूज लगा दो बहुत इंपोर्टेंट है तो वहाँ पे जो समय आज तक को पेश करते थे Mr. S.P. Singh उन्होंने हमसे कहा कि इस न्यूज में तो कुछ है ही नहीं यानि ये न्यूज तो बहुत सिंपल सी है इसको कौन देखेगा तो हमने कहा भई ये तो न्यूज तो न्यूज है आप इसको दिखाईए तो जिसको देखनी होगी देखेगा किरें नहीं यहां तो जिस न्यूज में कुछ चटक पठक होती है वो चलती है तो हमने पुछ अगी भी चटक पठक किस तरह एगी किरें कुछ धन्दा प्रदेशन करो कुछ क्या बोलते हैं ऐसा करो जिससे लोगों का आकशन हो तो हम उनकी बात समझ गे मन का आप हमसे यह कहना चाहते हैं कि हम सेल्फ एमुलेशन करें या नि कि हम अपने आपको जलाएं हम भूख अरताल करें मरने के लिए त्यार हो जाएं हम पेटो चटक के आग लगाएं ताकि आप वीडियो बनाएं और वो चले कि देखो आंदलन कारियों ने अपनी मांगे-मानने के लिए अपने आपको अगल लगा दी या भूख अतल कर दी वो चटक मठक है वो रहागा नहीं मैं ऐसा तो नहीं कह रहा आशे उनका ऐसा ही था चटक मठक है अब समझ गे तब हमें पहले बार एसास हुआ कि न्यूज को बेचने के लिए उसमें तडका उसमें चटक मठक उसमें लगाया जाता ताकि लोगों में बटे और ये बीमारी सोसल मीडिया पर आने के बाद बहुत इससे बढ़ गए लोग अपना चेहरा अपना नाम और अपने आपको फेमस अपने आपको पिशिद्ध करने के लिए बच्चे बुड़े सब इसकदर लगे हुए हैं कि वो भौन्डी से भौन्डी हरकत भी कर रहे हैं ऐसे ऐसे एप आगए हैं जिसमें आदमी औरतें बच्चे सब अलग अलग तरह से हर अलग इस्टाइल में ताकि लोग उनको देखें अच्छा काम तो करने ही पाते हैं क्योंकि अच्छा काम में इतनी ज़्यादा चलकमलग नहीं होती मगर बुरे काम सारे किये जा रहे हैं इतने ज़्यादा फेक नियूज इतने ज़्यादा फेक आइटम और इतने ज़्यादा चीजें व्यूज की लिए हैं कि लोग हमें देखें दरसनाय और कुछ पैसा भी मिलता इंटरनेट से उस पैसी के लिए भी प्रसिदी के लिए भी लोग एक से एक उन्होंने अपने जो संबंध है अपने जो लिलेशन्शिप है, अपना जो प्राइवेसी है, अपनी जो प्राइविट जिंदगी है वो सारी दाब पर लगा दी है एक से एक घटिया टाइब की जो वीडियो आते हैं जो मनुझ ज्यानिक रूप से बिमा स्यर्य वोगों के हैं नेता अपनी प्रिस्द्धी पाने के लिए एक से एक बुरा आइडिया, एक से एक बुरे विचार, एक से एक बुरे भाशन दे रहे हैं ताकि पूरे Facebook पे, पूरे Instagram पे, पूरे YouTube पर, पूरे social media में सिर्फ वही चमके. रात और रात प्रिस्द्ध होने के लिए आदमी जितनी उटी हरकत कर सकता है, जो सोच से परे कभी रही होंगी, वो भी कर रहा है. ये एक मांसिक बीमारी है, जो बहुत तेरी से पढ़ गई है, सिर्फ इसनिये प्रिस्द्धी पाने के लिए है. उन लाइक से, उन शेर से कही कुछ होने वाला है नहीं. क्योंकि किसी को अगर मालों 10 लाक लाइक मिले, किसी को एक लाइक मिले, और किसी को जीरो लाइक मिला, तो भी उससे क्या होने वाला है, और क्या मिलने वाला है. थोड़ा रेवेनू, यूटूब जैसी कमपनी, क्योंकि यूटूब तो चायती है या जो कंपनिया वो तो चाहती है कि उनका channel लोग ज़्यादा ज़्यादा देखे उनका internet मिलता है internet से उनको पैसा आता है internet बहुत मोटा पैसा उनको देता है जब आप internet package खरिते हैं तो सारे जितने भी इस तरह की broadcasting company है उन सबको share मिलता है इसलिए वो तो चाहते हैं कि आप अधिक से अधिक टीवी पर, अधिक से अधिक मॉबाइल पर, अधिक से अधिक कंपूटर पर उनकी चीज़ें उनके content को देखें ताकि उनका internet खर्च हो और internet का share उनको आए इसलिए वो लगातार एक से एक बड़े game देती है सारे जितने भी गेम आते हैं या जितने भी भॉंडी चीज़े आती हैं वो सारी की सारी मार पर आधरित होती है मार का मतलग है या तो वासना उनमें भरी होगी या उनके अंदर क्राइम भरा होगा या उनके अंदर हिंसा भरी होगी या उनके अंदर गाली गलोश भरी होगी या उनके अंदर जो एथिक्स हैं वो एंटी मॉरल होंगे यानि कि सदाचार के बिपीत होंगे वो वेफचार पे आधरित होंगे या वो बुलकुल परंपराओं को उल्टा करने वाले होंगे या वो जीवन के विरुद पद्धती पे आधरित होंगे या वो प्रकती के अगेंश्ट में होंगे नेचर के अगेंश्ट में होंगे जो सरीर को नुक्सान पहुचा रहे होंगे और मन को नुक्सान पहुचा रहे होंगे लोग एक से क्रिमिनल हर्कते कर रहे हैं एक दूसरे को मार रहे हैं सिर्फ इसलिए है कि मीडिया उनको अटेंशन दे रहा है लोग उनको अटेंशन दे रहे हैं देखो क्या किया, इसने वहाँ फायर किया, इसने वहाँ गोली चलाई, इसने वहाँ ऐसा किया, इससे प्रसद्धी पाने वाली बीमारी लगातार बढ़ रही है, इसके रिजट लगातार बढ़ रहे है, भगवाद बुद्ध ने इसको प्रसद्धी के रूप में, मार के तो आप वो सबसे खराब बात जो क्रिमिनल हो सकती है जो एंटी हो सकती है उसको बोल दीजिए मीडिया वाले अपने व्यूज एखटा करने के लिए अपना पैसा एखटा करने के लिए उसको चलाएंगे बार बार और उसमें तलका लगा के जो उसका टाइटल है वो बड़ा ही ऐसा बनाएंगे कि देखो इसने क्या किया ये जानकर आपको मिलेगा इतना फाइदा ऐसा देख कर आप बनेंगे कवड़ पती उस विखती ने ऐसा किया तो उसको मिले 10 लाग ये नहीं जाना तो कुछ नहीं जाना ये जी जीवन की चार बाते आपको हमसा सुपी रखेंगे ऐसा करेंगे तो आप बन जाएंगे अरब पती इस तरह की अनरगल बात है टाइटल सिर्फ बेचने के लिए डालते हैं सारा सेक्स जितना भी है वो उसमें फोटो लगाते हैं इसलिए कि पिरसदी वीव और लाइक उसमें आए बेसक समाज गड़ी में जाए भगवान बुद्ध ने बहुत पहले मार के रूप में इसको बताया इसका उन्होंने उपाया बताया कि आपको विपस्ना साधना में जाते रहना चाहिए विपस्ना साधना के 200 सेंटर पूरी दुनिया में है सो के करीब सेंटर पूरी इंडिया में है विपस्ना के लिए आप विपस्ना साधना टाइप करेंगे तो उसका एक भी है वो आ जाएगा या धमा.org पर जाएगे तो वहाँ बुकिंग करा सकते हैं फ्री है निन्नी सुल्ख है आप अगर अपना देश बचना चायते हैं अपने आपको बचना चायते हैं अपनी सभेता बचना चायते हैं अपना समर समाज बचना चायते हैं अपनी समर संस्करती को बचना चायते हैं अपने आपको अपने परिवार को बचना चायते हैं तो जो पसद्धी की जो मार है इससे बचने के लिए जितना जल्दी हो सके आप या तो विपस्टना करने हैं या इसको छोड़ दें ये नई बीमारी है ये बहुत बच्चों को चपिड में ले चुकी है बच्चे अपने एजूकेशन खाना सब छोड़ चुके हैं उल्टी सी की आँखें खराब हो चुकी है बहुत सारे बच्चे हैं जिनका मन नहीं लगता बहुत सारे बच्चों को मोबाईल की वीमाई लग चुकी है अगर मोबाईल उनके पास नहीं होगा तो वो अनीजी हो जाते हैं बेचन हो जाते हैं परिसान हो जाते हैं बहुत सारे लोग उ इसे चुड़ा के इंटरनेट खरेते हैं और इंटरनेट में डिलवा के उसमें जो गंदी-गंदी या बेकार या जो ऐसी sexual picture हैं उनको देखते हैं उन फोटो को देखते हैं बहुत सारे बच्चे कौने में बैठके जब बात करते हैं चीत करते हैं इसका मतलब कि वो अच्छा काम नहीं करें क्योंकि जो ग़्यक्ति अच्छा काम करेगा वो गुल्कुल खुले में करेगा और अगर परιवार में सब के लोगों ने अपने मोबाइल में लॉग लगा रहते हैं और कोड फीड करन गोंते हैं ग्हुमते हैं इसका मतलब उनके मोबाइल में अच्छी सामिक्रिया नहीं है इसलिए वो छपाते हैं धन्यवाद उनके मोबाइल में अच्छी सामिक्रिया नहीं है